Kaala Paani सुनने में लग रहा है जैसे किसी पानी को काला कहा जा रहा हो, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यह एक सजा का नाम है जो ब्रिटिश काल में दी जाती थी। आइए इसे विस्तार से समझते हैं। Kaala Paani का भाव सांस्कृतिक शब्द काल से बना माना जाता है, जिसका अर्थ होता है समय या मृत्यु, यानी Kaala Paani शब्द का अर्थ मृत्यु के स्थान से है, जहां से कोई वापस नहीं आता। इसे cellular jail के नाम से जाना जाता था। आज भी इसे इसी नाम से जाना जाता है। इस जेल का नाम सेल्यूलर पड़ने के पीछे एक वजह है। दरअसल यहां हर कैदी के लिए एक अलग सेल होती थी और हर कैदी को अलग-अलग ही रखा जाता था ताकि वो एक दूसरे से बात न कर सकें। ऐसे में कैदी बिल्कुल अकेले पड़ जाते थे। अकेलापन उनके लिए सबसे भयानक होता था। इस जेल को अंग्रेजों ने बनवाया था, जो कि Andaman nicobar द्वीप की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में है। ये द्वीप कीचड़ से भरे थे। इस जेल को अंग्रेजों ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों को कैद रखने के लिए बनवाया था। यहाँ मच्छर, खतरनाक सांप, बिच्छुओं, झोंकों और अनगिनत प्रकार के जहरीले कीड़ों की भरमार थी। इस कारण अंग्रेजों के दिमाग में यहाँ जेल बनवाने का ख्याल अठारह सौ सत्तावन की पहली क्रांति को आ चुका था, पर फिर बाद में cellular jail का निर्माण अठारह सौ में प्रारंभ हुआ और 1906 में यह बनकर तैयार हुई। इस भवन की सात शाखाएं हैं और बीचों बीच एक टावर है। इस टावर से ही सभी कैदियों पर नजर रखी जाती थी। इनमें कुल छह सौ अट्ठाईस कोठरियां बनी थीं। प्रत्येक कोठरी पंदीन बाय आठ फीट की थी, जिसमें तीन मीटर की ऊंचाई पर रोशनदान थे। एक कोठरी का कैदी दूसरी कोठरी के कैदी से कोई संपर्क नहीं रख सकता था। कैदी कैद होने के बावजूद आजाद थे, लेकिन फरार होने के सारे रास्ते बंद थे। हवाएं जहरीली थीं। जेल में बंद स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को बेड़ियों से बांधा जाता था। कोल्हू से तेल पैरने का काम उनसे करवाया जाता था। हर कैदी को तीस पाउंड नारियल और सरसों को पैरना होता था। यदि वह ऐसा नहीं कर पाता था तो उन्हें बुरी तरह से पीटा जाता था। एक बार यहां 238 कैदियों ने भागने की कोशिश की थी, लेकिन उन्हें पकड़ लिया गया। एक कैदी ने तो आत्महत्या कर ली और बाकी पकड़े गए। जेल अधीक्षक वाकर ने सत्तासी लोगों को फांसी पर लटकाने का आदेश दिया था। यहां 1930 में भगत सिंह के सहयोगी महावीर सिंह ने अत्याचार के खिलाफ भूख हड़ताल की थी। जेल कर्मचारियों ने उन्हें जबरन दूध पिलाया। दूध जैसे ही पेट के अंदर गया तो उनकी मौत हो गई। इसके बाद उनके शव में एक पत्थर बांधकर उन्हें समुद्र में फेंक दिया गया था। यह जेल गहरे समुद्र से घिरी हुई है, जिसके चारों ओर कई किलोमीटर तक सिर्फ और सिर्फ समुद्र का पानी ही दिखता है। इसे पार कर पाना किसी के लिए भी आसान नहीं था।
इस जेल की सबसे बड़ी खूबी यह थी कि इसकी चहारदीवारी एकदम छोटा बनाया गया था, जिसे कोई भी आसानी से पार कर सकता था। लेकिन इसके बाद जेल से बाहर निकलकर भाग जाना लगभग नामुमकिन था, क्योंकि ऐसा कोशिश करने पर कैदी समुद्र के पानी में ही डूबकर मर जाते। cellular jail भारतीय इतिहास का एक काला अध्याय है। भारत जब गुलामी की बेड़ियों में जकड़ा था, अंग्रेजी सरकार स्वतंत्रता सेनानियों पर कहर ढा रही थी। हजारों सेनानियों को फांसी दे दी गई, तोपों के मुंह पर बांधकर उन्हें उड्ढा दिया गया। कई ऐसे भी थे जिन्हें तिल तिल कर मारा जाता था। इसके लिए अंग्रेजों के पास cellular jail का अस्त्र था। जेल के अंदर हर कोठरी में सिर्फ एक लकड़ी की चारपाई, एक अल्यूमिनियम की प्लेट, दो बर्तन, एक पानी पीने के लिए और एक शौच के समय इस्तेमाल के लिए और एक कंबल होता था। जापानी शासकों ने Andaman पर 1942 में कब्जा किया और अंग्रेजों को वहां से मार भगाया। उस समय अंग्रेज कैदियों को cellular jail में बंद कर दिया गया था। उस दौरान नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने भी वहां का दौरा किया था। सात में से दो शाखाओं को जापानियों ने नष्ट कर दिया था। द्वितीय विश्व युद्ध खत्म होने के बाद 1945 में फिर अंग्रेजों ने यहां कब्जा जमाया। भारत को आजादी मिलने के बाद इसकी दो और शाखाओं को ध्वस्त कर दिया गया। शेष बची तीन शाखाएं और मुख्य टावर को उन्नीस सौ उनसठ में राष्ट्रीय स्मारक घोषित कर दिया गया। 1976 में यहां गोविंद वल्लभ पंत अस्पताल खोला गया। वर्तमान में यह 500 बिस्तरों वाला अस्पताल है और 40 डॉक्टर यहां के निवासियों की सेवा कर रहे हैं। एक्टोपस की तरह सात शाखाओं में फैले इस विशाल कारागार के अब केवल तीन अंश बचे हैं। कारागार की दीवारों पर वीर शहीदों के नाम लिखे हैं। यहाँ एक संग्रहालय भी है जहां उन अस्त्रों को देखा जा सकता है जिनसे स्वतंत्रता सेनानियों पर अत्याचार किए जाते थे। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।